पंद्रासो का बेग लेकर तील सो अंदर रखने वाली लड़कियों को भी वतन की हवाए सलाम केती है शादी हमेशा छोटे कद की लड़की से करनी चाहिए क्यूंके मुसिबत जितनी छोटी हो उतना ही अच्छा है बांध लो कफन में चोकलेट कबर में खाएंगे इन लड़कियों ने तो धोका दे दिया अब चुडेलों को पटाएंगे शुकर करें गुना की बद्बू नहीं होती वन्ना ये दुनिया रहने के काबिल ना होती आई थी मेरी कबर पे दिया जलाने के लिए रखा हुआ तेल भी ले गई साली बालों पे लगाने के लिए लड़के भी आजकल ब्रेंडेट कपड़ों की बाते करते हैं जो बचपन में बारात में स्कुल का यूनिफाब बेन कर चले जाते थे सुनो लड़कियों इतना हुसन लेकर कहा जाओगी एक दिन तुम भी आइंटी बन जाओगी बचपन में मार मार के सुलाते थे अब मार मार के उठाते हैं पता नहीं घर वाले चाते क्या हैं अपनी बीवी के साथ अच्छा सुलूग करें क्यूंके एक बाप अपनी पूरी दुनिया आपको देता है इंसान बंदूग से निकली वी गोली से तो बच सकता है लेकिन अम्मी के आज से निकली हुई चंपल से नहीं जितनी बाइक घर वालों के लिए चलाई है अगर इतनी फूड पेंडा वालों के लिए चलाई होती तो आज लाखों का मालिक होता शाम की चाए ना मिले तो ऐसा लगता है जैसे बंदा सुस्राल जाए और मंगेतर ना मिले बाइजे सरकार डीजल पट्रॉल दे रेट नहीं कटा सकती तक किलो मीटर आले पत्थरी नेडे लादन इंदे ना गड़ियां एवरेज जादा देन गिया महापद अब भूमाय अबस का काम नहीं मुशल हम अब कल से फिर नेड़िल गए मुशल जो भी रखाए प्रिज में रखाए मुल्क के हालात यहां तक आ चुके हैं कि आजकल किसी को अंडे या टमाटर भी नहीं मारे जा सकते वो तुमें चॉन तानों का कहते के गुम्बना करेगा मुशल तुमें से आईपून का ही कहना ये तनी मर्जिंग रेजी पल लो मुशल कबूल है तो और दूमें ही कहना पड़ेगा कहते हैं कि सुबह जल्दी उठने से उम्र बढ़ती है मुर्गा सुबह जल्दी उठता है और साम तक सहीद हो जाता है वहम से बचो आराम से उठो मेरी मस उम्यत पर मत चाना मुशल मैं थपर मात के पहुँचातूँगा बहुत कहती से वो मर गया मुशल जैसे गुट्टो वो कल भी जिन्दा था वो आद भी जिन्दा इस साल कितने ही गोरे गोरियां करोना से मरे हैं लगता है इस बार सर्दियों का लुंडा बहुती आला किसम का आएगा उसकी बातें तकलीब नहीं देखती मुशल जितनी तकलीब वीडियो वाइरल ना होने भी जिससे ज्यादा जलालत क्या होगी मुशल वो बहुत धंस्ती है मगर भंस्ती नहीं जिस जिस में लिद्वा की शुक्रियाद ये देखें आपका छड़े मुशल ठीक हो गया है जो आपके लिए रोता है ना उससे कभी मत छोड़ना क्योंकि नसीब वालों को ही ऐसे चाहने वाले मिलते हैं काम ऐसा करा के लोग अगली बार कहें मुशल तुरैन दे मैं आपके कर लूँगा आपका छटा मुशल दोहोरा गया है जिस जिस में मिलने चार बजे जलो पारका आजाए तुमारी थी तुमारी हूँ तुमारी रहूंगी मुशल बता नहीं ये मैचिस कभाएगा सूखियां रोटियां बेचने का ये मतलब नहीं के हमें पैसे चाहिए मुशल कभी कभी पैकेज भी खतम हो जाता है लोग मन नहीं जाते एटी का लगाने से मुशल बस बैढ़ने उठने का तरीका बदल जाता है बच्पन में सबसे ज़्यादा गुस्सा तब आता था जब सारी रात बारिस होती थी और सुभा एस्कूल जाने के टाइम पे बारिस बंद हो जाती थी हर वो आवाज दबानी है जिसने कहा था बेटा तुमसे ना हो पाएगा खुद को बेकार मत समझें आपका एक गुर्दा मुझे आईफोन दिला सकता है द्रख्त नहीं हूँ जो काट कर चले जाओगे काका पहाड हूँ गिराने में तेरी नसले मिट जाएंगे सब दिल लगा कर काम करते हैं और मैं मुबाइल चार्ज पे लगा के सुनो एक राय है सुनो एक राय है इश्क से बहतर शाय है माबाप अमीर हो या गरीब ये ओ इनसान है जिसके साय पर बच्चे राज करते है सर्दियां आ रही है सबसे पहले आपने नहाना नहीं है चलो महबत को आगे काई जाए मुशेट और इसी आग में बढ़ियानी पाई जाए पापा जी कहते है मुशेट जाँ डालना करे आपसाँ पकालो मुबारक हो वो दिन आ गए जब लड़किया लुंडे की जर्सी पेन कर बोलेंगी बाई ने दुबई से बेजी है सुनो लड़कियों कभी अपना एन आईसी वाला फोटो भी डीपी में लगाओ न वो भी तो अपना ही है मुझे एक बात समझ नहीं आ रही के इंटरनेट फ्री है या हम लोग ना तो मैं सिंगल हूँ और ना ही रिलेशन्शिप में बस अम्मी के वरों से बेठा हूँ क्या आपको पता है कि बीवी और टीवी में कोई फरक नहीं होता एक ड्रामा खत्म तो दूसरा शुरूँ आज कल प्यार करने से बेतर है बंदा कमेटी डाल दे यकीन तो होता है कि हमारी है और हमको ही मिलेगी मेरे दोस्तों को देखकर तो शेतान भी केता है आईए उस्ताद आजम बले ही आप करोला वाइरस को मजाक में ले रहे हो जब आपको जुकाब और खासी होगी ना तब आपकी पाकिस्तान में किताब लिखने वालों से ज्यादा तावीज लिखने वाले कमा लेते हैं खास तोर पर जल्च शादी करने वाला जादू देखने तो ब्यूटी पारे में देखो मुश्य है जो पांदरी को शुजादी ना देता है लड़कियों को अपने वाला हाजी और बाकी सब ठरकी ही लगते हैं मेरी मसुम्यत पर मत जाना मुश्यर मैं ठपर मार के भाग जातू जा होकों कभी तरकी नहीं कर सकती जिनके बच्चे तालीमी इदारे खुलने से ज्यादा उनके बंद होने पर खुश होते हैं हुकुमत से गुजारिशे के सिंगल लोगों के लिए एक ऐसा होटल बनाए जहां वेटर्स आकर उनसे पूछे मेरे बैबु ने थाना खाया हर जगा पे इज़त है अलहम्दुरिल्ला सिवाए अपने घर के गुरु सब कुझ हारे गया बच्चपन जीटिये वाई सीटी की गलियों में गुजर गया और जवानी पबजी के जंगलों में